स्वागत है दोस्तों आपको हमारे चैनल पे। मेरे साथ है Ranjeet Paaji और पाजी को आप कॉन्ग्रेचुलेट कर सकते हो, नई नई गाड़ी ली है।
Thank you
तो बात करते हैं डिटेल में आज की पाजी ने क्यों scorpio n को चूज़ किया। स्वागत है पाजी आपका हमारे चैनल पे। और इससे पहले भी मतलब मैं इस चैनल का अगर मैं कहूँ ना कि ये चैनल कैसे बना तो पाजी की देन मैं कह सकता हूँ, क्योंकि पाजी ने पाजी ने जब नेक्सॉन ली थी ना तब हमने एक वीडियो बनाया था और उसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा था, जिसके कारण मेरे को ये चैनल थोड़ा ऑटोमोबाइल का अलग से बनाने की ज़रूरत पड़ी थी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए जी पाजी, सबसे पहले आप ये बताओ Ranjeet Paaji मेरे को कि आपने scorpio n को क्यों चूज़ किया?
तो बेसिकली मेरी कुछ रिक्वायरमेंट थी, एक तो सेवन सीटर होना, ठीक है, और ऑटोमेटिक चाहिए थी मुझे, और चाहिए तो पेट्रोल थी, लेकिन पेट्रोल की माइलेज का भी इशू है, और उसमें बाकी जो लिस्ट में गाड़ियाँ थी जैसे सवारी वगैरह, उसमें पेट्रोल आता नहीं है, तो डीज़ल अभी चल रहा है, आगे क्या होगा पता नहीं, लेकिन अभी मिल रही है तो डीज़ल I thought के डीज़ल ले लेते हैं।
जी।
तो डीज़ल ऑटोमेटिक चाहिए थी, फोर बाई फोर होती तो अच्छा होता, लेकिन फोर बाई फोर में ज़रा तीन साढ़े तीन लाख रुपये ज़्यादा देने पड़ते, तो वो भी कैंसिल कर दिया मैंने, इतनी ज़रूरत है नहीं। तो diesel automatic rear wheel drive, ठीक है, और जो इसका स्टांस है वो सब कुछ, वो सारे जो मेरी रिक्वायरमेंट थी वो टिक हो रही थी। फीचर भी मतलब काम के फीचर सारे हैं इसमें, बहुत वो वेंटिलेटेड सीट्स वगैरह वो नहीं है, वो दैट्स ओके. तो इसलिए कर करा के scorpio n ही है जो मेरे को सही बैठ रही थी। तो सिलेक्ट मॉडल लॉन्च हुआ, सिलेक्ट मॉडल लेने गए थे हम, बट थोड़े फीचर इसमें Z8 में ज़्यादा मिलते हैं और कुछ बाहर से भी लग जाते हैं, लेकिन जो इसमें कंपनी से आ जाते हैं वो फिर वारंटी में भी आ जाते हैं। तो I thought कि इतने पैसे लगा रहे हैं तो Z8 ही लिया जाए। Z8 Select को फिर हमने ड्रॉप कर दिया, तो Z8 की बुकिंग कर दी थी।
ठीक है जी, तो मतलब अगर मैं बात करूँ इसमें टोटल चार पांच वेरिएंट जितने भी आते हैं, तो Z8 को आपने क्यों चूज़ किया?
हाँ, Z6 में काफ़ी कम फीचर्स आते हैं, उसमें पुश बटन स्टार्ट भी नहीं आता, बंदा इतने पैसे भी खर्चे। और ये जो आ, मतलब मेरी नेक्सॉन जो थी उसमें पुश बटन स्टार्ट था, और फिर मुझे लगता कि मैं पीछे चला गया हूँ, अपग्रेड करने के बजाय मैं डाउनग्रेड हो गया हूँ।
हम्म। डाउनग्रेड हो गया हूँ।
तो ऐसे कई फीचर थे जो नेक्सॉन में है, Z8 6 में नहीं है।
ओके।
तो सिलेक्ट में भी पुश बटन स्टार्ट नहीं आ रहा था, तो Z8 में वो सारे फीचर है जो मुझे अपग्रेडेशन की फील भी दिला रहे थे कि ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर जो है, ऑटोमेटिक हेडलैम्प है, ये तो बाहर से भी नहीं लग सकते।
हम्म। जी।
तो इसलिए Z8 ही मेरे को ठीक लगा। Z8L जो है उसमें कुछ एक फीचर एक्स्ट्रा आ जाते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक सीट्स आ जाती हैं, आगे भी कैमरा आ जाता है, बट आई थिंक उसके लिए उतना प्राइस अमाउंट देना वर्थ नहीं है।
तो Z8 is top या हो गया, Z8 Second top हो गया, उसके बाद Z10।
second top. हाँ हाँ, Z8L है इसके बाद।
ओके ओके, ये तो क्लियर हो गया कि ये आपने Z8 को क्यों सिलेक्ट किया scorpio n को। अब अगर मैं बोलूँ कि नई गाड़ी आपने ली तो आपको कुछ चेंजेस करवाए आपने इस गाड़ी में?
हाँ, मतलब मेरे लिए आ, सबसे इम्पोर्टेंट था टायर चेंज करवाना, क्योंकि इसमें हाईवे टेरेन आते हैं और मेरा जैसे ट्रैवल रहता है पहाड़ों पे भी रहता है, जहाँ पे टूटी फूटी रोड्स भी होती हैं, चढ़ाई भी होती है, स्लश भी होता है, और मैं स्नो में भी गया हूँ नेक्सॉन को लेके, तो ऑल टेरेन होने ज़रूरी थे और थोड़ा सा उसका मैंने चौड़ाई भी बढ़ाई है।
हम्म।
तो पहले इस पर जो टायर आ रहे थे हाईवे टेरेन आ रहे थे दो सौ पैंतालीस सिक्सटी फाइव सत्रह inch rim size R six seventeen, तो मैंने चेंज करा के दो सौ पैंसठ पैंसठ सत्रह करवा दिए।
जी।
तो दो सौ पैंतालीस का बेसिकली दो सौ पैंसठ हो गया, बाकी स्पेसिफिकेशन वही है, बस एक फ़र्क है, ये अब मैंने ऑल टेरेन डलवा दिए हैं।
तो इसका कितना, मतलब कौन सी कंपनी के टायर हैं ये और कितने?
Apollo के हैं, उसके Apterra एटी टू करके आते हैं, ए टी टू करके आते हैं, तो वो डलवाए हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसकी मतलब थ्रेड पैटर्न जो है काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अग्रेसिव है और अच्छी ग्रिप है। तो हाईवे पे भी आया हूँ, बड़ा अच्छा मतलब थोड़ा कंट्रोल फील होता है, गाड़ी जम के चलती है और प्लस नॉइस नहीं करते इसके tyre. Normally eighty tyre noise करते हैं, ये टायर काफ़ी साइलेंट है।
हम्म। ठीक है जी, टायर के अलावा भी कुछ चेंजेस करवाए आपने?
और तो एक एक जो सबसे इम्पोर्टेंट एक्सेसरी होती है, मतलब बाकी सारी एक्सेसरियाँ चलो लगा लेते हैं लोग, ठीक है, मैट भी लगा लेते हैं, सब कुछ कर दिया, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट एक्सेसरी जो है वो डैश कैम।
हाँ जी। हम्म।
तो डैश कैम है, डैश कैम यहाँ पे आ, लगा हुआ है विंडशील्ड पे, तो ये बहुत यूज़फुल रहता है अगर खुदा ना खास्ता आपका कुछ एक्सीडेंट हो जाए या कुछ भी प्रॉब्लम आए, आप अपना पक्ष जो है वो रख सकते हो, आपके पास हर चीज़ का प्रूफ होता है फिर।
हम्म। वो थोड़ा और बेटर तरीके से रख पाओगे आप। जी। ठीक है जी।
तो ये आगे भी लगा, पिछली स्क्रीन पे भी लगा, पीछे की तरफ।
ठीक है, तो कितने क्या चार्जेस लगा, ये कहाँ से लगवाया आपने?
ये मैंने सेक्टर 16 नोएडा कार मार्केट जो है वहीं से लगाया है।
हम्म।
ये क्यूबो का है, इंडियन कंपनी है और दो कंपनियां काफ़ी अच्छी चल रही हैं फोर के रेजोल्यूशन वाले मॉडल में, एक क्यूबो और एक रेड टाइगर।
हम्म। हम्म।
तो मैंने क्यूबो का लगाया है और ये पड़ गया मेरे को सोलह हज़ार का, इंक्लूडिंग हार्ड वायरिंग।
अच्छा।
तो इसमें दो तरह की वायरिंग आती है, एक आप जो आपका बारह वोल्ट वाला पॉइंट होता है उसमें लगा सकते हो, एक हार्ड वायरिंग है जो आपके फ्यूज़ वाले पॉइंट पे लग जाता है।
हम्म।
तो गाड़ी पार्किंग में जब खड़ी होती है तो अगर कोई पार्किंग में मूवमेंट होती है किसी की तो ये रिकॉर्ड कर लेगा,
हम्म। अच्छा गुड। तो बेसिकली नाइट भी, नाइट को भी कैप्चर कर रहा होगा।
नाइट को भी कैप्चर करता है।
ठीक है जी। पाजी एक चीज़ बताइए, आपने 900 के अराउंड किलोमीटर आपने चला लिया पंजाब से, मतलब होम टाउन से आपने खरीदी थी और ये इसके बाद आप नोएडा भी लेके आए इसको, तो अब तो आपने हाईवे पे भी इसको चला लिया और सब एटलीस्ट एक तो देखो एक होता है कि हमने test drive ली, गाड़ी बुक करने से पहले हम test drive लेते हैं, अब उस फील में और वर्सेस जब आप इसको ड्राइव कर रहे हो तो क्या फील में डिफरेंस लगा आपको?
हाँ जी, राइट। हम्म। देखिए जब test drive लेते हैं ना तो थोड़ा सा एक नई गाड़ी का और अपनी गाड़ी ना होने का डर भी रहता है, तो इसलिए बंदा थोड़ा संभल के चलाता है, खुल के नहीं चला पाता है।
खुल के नहीं चला पाता। हम्म।
तो अभी मैंने इसको खुल के चलाया है, अब हाथ पे चढ़ गई है, मतलब कहने का मतलब हाथ टिक गया है इस पे, तो आ, बहुत मज़ा आ रहा है। और मनूवरिंग इसकी इतनी इजी है, आ, बड़ी गाड़ी है, ऊंचे बैठते हो वो सब ठीक है, लेकिन हैंडलिंग में छोटी गाड़ी वाली फील है, इतनी ईजी है।
नेक्सॉन, अगर आप नेक्सॉन से कंपेयर करें, आप नेक्सॉन से हम्म।
उसमें ज़्यादा जोर लगता है। नेक्सॉन का स्टीयरिंग थोड़ा वो हाइड्रोलिक है, वो इलेक्ट्रिक नहीं है, ये इलेक्ट्रिक है।
हम्म।
इसको तो आप उंगल से घुमा लो,
हम्म। तो बेसिकली मज़े इसको ज़्यादा चला के आ रहे हैं।
इसको ज़्यादा चला के मज़ा आ रहा है,
गाड़ी बड़ी होने के बावजूद भी आप उसको, आप कह रहे हो कि
ईजिली चला रहे, चला सकते हैं, ईजिली चला पा रहा हूँ कंपैरेटिवली नेक्सॉन के भी, जो कि छोटी गाड़ी है।
हम्म। अच्छा।
और मतलब पावर फिगर इसकी अच्छी है तो वो भी एक मज़ा है। अभी मैं इसको, इसमें तीन मोड्स हैं, जिप जैप जूम।
हम्म।
जिप जो है सबसे कम पावर देता है, जैप जो है वो एवरेज है, और जूम जो है फुल पावर में आता है। जैसे एक सौ पचहत्तर बी एच पी है तो एक सौ पचहत्तर बी एच पी फुल आते हैं उस पर, तो ये मतलब एकदम रॉकेट वाली फील आती है।
ठीक है जी, तो 900 किलोमीटर चलाया आपने और 900 इस 900 किलोमीटर में मतलब मोस्टली हाईवे जर्नी रही है या सिटी बीच में एक दो रही, तो माइल, हाँ माइलेज क्या रही डीजल ऑटोमेटिक की
हाँ हाँ मतलब हाँ ओवरऑल अगर एवरेज निकालूं तो तकरीबन बारह तेरह के आसपास एवरेज निकली है एवरेज।
हाईवे एंड सिटी मिला के?
हाँ, हाईवे हाईवे मैंने जो चेक किया था वो पंद्रह है, और सिटी का आई थिंक बिलो दस ही होगा, नाइन के आसपास होगा।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो अभी मैं करंट रीडिंग देख रहा था, अभी भी मतलब लोकल अगर घूम रहे हैं तो सात आठ के आसपास ही रहता है।
हम्म हाँ
बाकी क्योंकि अभी सर्विस भी नहीं हुई, एकदम बिल्कुल नई गाड़ी है, तो मैं भी थोड़ा और खुलने में थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद ही सही इस माइलेज पे तो बात करना आई थिंक जब हम लॉन्ग टर्म में थोड़ा हो जाए पाँच हज़ार पाँच चला लेंगे, उसके बाद जब वीडियो कवर करेंगे तब उसमें कर लेंगे।
हाँ। हम्म राइट।
एक आप चीज़ बताओ, अभी आपने गाड़ी को ख़रीद लिया, test drive लिया, मैं उसी से कंपेयर कर रहा हूँ उस चीज़ को कि क्या सबसे अच्छा फीचर आपको क्या लगा इस गाड़ी का लेने के बाद?
हम्म हम्म देखो सबसे अच्छा फीचर मुझे लगा एक तो इसका बोनट दिखता है,
हम्म, कि जो सिटिंग पोजीशन है बेसिकली।
सिटिंग पोजीशन है। अब जैसे नेक्सॉन भी है और भी गाड़ियाँ जिनका सिटिंग पोजीशन अच्छा है लेकिन बोनट इतना अच्छा नहीं दिखता, जैसे X U V seven double O, उसका अलग टाइप का बोनट का शेप है, आ, लेकिन इसका थोड़ा सीधा टाइप है तो बोनट अच्छा खासा दिखता है। और सेकेंडली जो सबसे अच्छी बात लगती है कि जब आप सामने देख रहे हो, अगर जाम में खड़े हो तो सबसे आगे वाली गाड़ी भी दिखती है। इसमें मेरे को सबसे ज़्यादा मज़ा आ रहा है। बाकी पावर तो है ही डेफिनेटली।
ठीक है जी। और अगर बात करूँ इस प्राइस रेंज में या फिर इस पैकेज में आपको बेकार चीज़ क्या लगी कि यार ये चीज़ मिसिंग है इस गाड़ी में कि
हम्म। आ, इसका जो रियर व्यू मिरर है वो डे नाइट है, एडजस्टेबल है, मतलब वो मैनुअली एडजस्ट करना पड़ता है।
हम्म। मैनुअली एडजस्ट करना पड़ता।
तो इतने प्राइस पॉइंट पे इतने पैसे खर्चने के बाद कंपनी को जो ऑटोमेटिक वाला ऑटो डिमिंग होता है वो देना चाहिए था।
हम्म।
ये सबसे
आई थिंक ये तो ऑटो डिमिंग वाला मतलब मैं बड़े भैया के पास बलेनो है और बलेनो मतलब सात साढ़े सात लाख की गाड़ी है, उसमें भी मतलब ये था।
हाँ हाँ उसमें भी आता है, बाहर से लग जाता है, लेकिन वही है कि कंपनी से आता तो अच्छा रहता।
हम्म कंपनी से आप बिल्कुल बिल्कुल अच्छा लगता है।
तो वो ये सबसे सबसे बेकार चीज़ मुझे ये लगी इसकी।
चलो एक एक मैकेनिकल इशू हो गया मिरर वाला, तो इसके अलावा भी आपको कुछ लगा कि इस गाड़ी में या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, या फिर आपको जब अल्टरनेटिव देख रहे थे तो उसके कंपैरेटिवली इसमें कुछ चीज़ में आपको मिसिंग लगी या इम्प्रूव करने लायक लगी?
हम्म। हाँ मतलब जैसे अगर मैं सफारी से कंपेयर कर सकता हूँ और किसी से कंपैरिजन बनता ही नहीं है, तो सफारी में पिछली सीटों का थोड़ा सा फ़र्क है।
हम्म। हम्म।
उसकी पिछली सीटें अगर फोल्ड करो तो ऐसे अंदर की तरफ चली जाती हैं और ऑलमोस्ट फ्लैट बूट आ जाता है, तो वो सीटों का जो इंक्लूजन है बूट में वो ख़त्म हो जाता है, अंदर की तरफ चली जाती हैं, तो वो ऐसा लगता है कि यहाँ पे सीट है नहीं, फ्लैट हो जाता है।
हम्म।
इसकी सीट ऐसी है कि वो फोल्ड होने के बाद बूट की स्पेस जो है वो घेरती है फिर भी। तो वो है कि अगर वो इस तरह से बनाई जाती जैसे सफारी की है तो इसका बूट शायद सफारी से ज़्यादा होता।
हम्म। अब आप बताइए बाजी कि क्या रीज़न रहा कि आपने नोएडा में रहते हुए मतलब गाड़ी को पंजाब से लेना क्यों ठीक समझा? वो प्राइस पॉइंट का चक्कर था या कुछ और था?
प्राइस का भी चक्कर था, लेकिन सबसे एक था कि भाई पंजाब का नंबर हो, जैसे तुम आपका पॉइंट है कि अपनी एक पहचान होनी चाहिए, तो वो है ही। वो सबसे पहला एक फैक्टर था कि पंजाब का नंबर चाहिए मुझे। दूसरा वहाँ पे एक्स शोरूम प्राइस तो सेम है, लेकिन आरटीओ और आरटीओ के हिसाब से मुझे वहाँ से गाड़ी सस्ती मिल रही थी, तकरीबन पच्चीस तीस हज़ार का फ़र्क फ़र्क था। तो वो एक पॉइंट हो गया। और तीसरा पॉइंट, पंजाब में जब आप गाड़ी बेचते हो सेकंड हैंड, जब मतलब गाड़ी को जब निकालोगे तो कंपैरेटिवली दिल्ली एनसीआर से बेटर प्राइस मिलती है।
करेक्ट।
और प्लस अभी के हिसाब से वो पंद्रह साल वाला फैक्ट दस साल वाला फैक्टर भी है यहाँ पे डीजल दस साल तक चलती है, वहाँ पे अभी भी पंद्रह साल है। कल को बंद हो जाए तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अभी फ़िलहाल तो है।
बट आई थिंक ये तो मैंने भी एक्सपीरियंस किया कि अगर जैसे मेरी मेरे पास स्विफ्ट है अभी डीजल की तो उसको निकालना कंपेरेटिवली आसान है।
हम्म।
अगर वही डीएल नंबर होती या यूपी नंबर होती तो शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम होती।
हम्म।
बट ये कि होम टाउन के जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो काम आ जाते हैं इस चीज़ में, क्योंकि यार देखो गाड़ी बेचने का नहीं सोचते हम लेते टाइम जनरली, सोचना भी नहीं चाहिए।
हम्म।
बट स्टिल इतना तो देखो विजन रखना पड़ेगा कि क्योंकि दिल्ली की जो मार्केट है ना इसके बारे में, क्योंकि हम दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो थोड़ा सा डीजल चलाने वालों के, मेरे जैसे या पाजी जैसे लोग जिनको डीजल पसंद है ना, उनको इतना तो देखो सोच के चलना पड़ता है।
हम्म हम्म। और एक हाँ एक बड़ा सिली सा छोटा सा फैक्टर है।
हम्म। हाँ। हम्म।
यूपी में जब आप गाड़ी रजिस्टर करते हो ना तो इतना बड़ा उसकी आरसी मिलती है।
हम्म। हाँ अभी भी आई थिंक डिजिटल नहीं है आरसी।
ना और वहाँ पे इतना छोटा सा कार्ड मतलब इस इस साइज की आरसी मिलती है पंजाब में।
हाँ। हम्म। हाँ मेरे इवन हरियाणा में, पंजाब में, डीएल में, दिल्ली में सब जगह ये छोटी आरसी मिलती है, बट पता नहीं अभी भी यूपी आई थिंक इतना डिजिटाइज हुआ नहीं।
हाँ।
या योगी जी से रिक्वेस्ट हाथ जोड़ के मेरी कि अगर छोटी सी अगर आप कर सकते हो तो कर दो, ये पेपर वाला काम जो मुश्किल है संभालना, छोटा कार्ड वाली आरसी ले आओ। ये तो हमें क्लियर हो गया कि हमने क्यों गाड़ी पंजाब से ली, या सबका देखो अपना अपना पर्सपेक्टिव होता है इसमें। मैं ये नहीं कह रहा कि सबकी अपनी अपनी सोच है भैया, इसको कोई पर्सनली मत ले जाना।
हम्म।
जिसको जहाँ रहता है जो नंबर पसंद है वो लगाओ, जिसको जो नंबर लगा के प्राउड फील होता है।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा वीआईपी नंबर लगाने से प्राउड फील होता है, कुछ बार कुछ और चीज़ें भी होती है जो अटैच करती हैं, आपको अच्छा लगता है। तो वो मेरी और पाजी की सोच अब इस बार जो है सेम हो गई है।
हम्म।
तो अब होगी बात गाड़ी लेने की, बट कितना पैसा टोटल आपने दिया है, मतलब क्या प्राइसिंग इसकी रही पंजाब में?
सो जो पहले उन्होंने प्राइस कोट करी थी वो थी चौबीस लाख दस हज़ार के आसपास, इसमें ऑन रोड।
ऑन रोड? जी।
तो जिसमें एक्सेसरीज भी इंक्लूडेड थी और अ, कुछ एक पी जो सिरामिक कोटिंग जो होती है, सिरामिक कोटिंग जो है वो भी इंक्लूडेड थी।
हम्म।
तो उन्होंने फिर पूछा था क्या क्या चाहिए क्या क्या नहीं चाहिए, तो एक्सेसरीज मैंने उनसे कुछ नहीं लिया, सिरामिक कोटिंग भी नहीं करवाई।
हम्म।
और जो बाद में उन्होंने मुझे इंश्योरेंस का भी जो प्राइस दिया उसमें भी उन्होंने पच्चीस हज़ार कम कर दिए थे। तो कर कर करा के मेरे को तेईस लाख छः हज़ार रुपये की पड़ी है।
चलो ऑलमोस्ट एक नई गाड़ी के हिसाब से जो चीज़ें कवर करनी चाहिए थी वो हमने ऑलमोस्ट कवर कर ली हैं। और अगर आपका कोई सवाल है Scorpio Z eight diesel automatic से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी जो है पाजी से संपर्क किया जाए और उसका जवाब दिया जाए, या मैं कोशिश करूँगा पाजी को टैग कर लें। पाजी का भी यूट्यूब चैनल है, आप जो स्क्रीन पे देख सकते हैं इनका जो है इंस्टाग्राम और यूट्यूब का हैंडल जो मैंने यहाँ डाल दिया है, आप इनको भी फॉलो करना चाहो या फर्दर आप कनेक्टेड रहना चाहते हो इसी गाड़ी के लिए तो आप पाजी को फॉलो कर सकते हैं। आप डायरेक्ट वहीं से सवाल इनसे पूछ सकते हैं।
बिल्कुल।
बहुत ही जल्दी सोशल मीडिया पे आपको जो है बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं जिनके आंसर मिल जाते हैं, तो एक एंड यूज़र से आंसर मिलने में मज़े ही अलग आते हैं, क्योंकि देखो कंपनी का काम गाड़ियाँ बेचना, सारी गाड़ियाँ अच्छी होती हैं, लेकिन आपके कुछ सवाल हों, अलग सवाल कुछ नया निकल के आए तो आप पूछ सकते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और थैंक यू पाजी आपका वीडियो में आने के लिए।
Thank you thank you so much.